जैसल मेर में हाई टेंशन तारो की चपेट में आने से प्रवासिक गिद की मौत की खबर सामने आई है जिसके चलते हैं परहवन प्रेमियों में कापी ज्यादा रोश भी देखने को मिल रहा है जिए आथ को बता दें कि जैसल मेर जिले के फतेगर तैसील के नया रास्रा के न में परकिर गिर गया और तरब तरब कर उसकी मौत हो गई जिसके चलते लोगों में कापी ज़्यादा रोश भी देखने को मिला है आपको बता दें कि इसकी सूचना जोगराज भाती ने परेवरेंट संद्रक्षक सुमिर सिंग भाती साब्ता को दी जिन्होंने वन्विभा को इस विशे में जानगानी थी आपको ये भी बता दें कि सर्दी मौसर में कई प्रवासी पक्षी जासन में राते हैं लेकिन आब के आते ही इनके खटम होने का सिलसिला शुरू हो गया है बड़ी दुगदाई घटना ये रही और सुप्रीम पोर्ष की आदेश आने के बा पचाया कैसे जाए संकट लगाता रमंडरा रहा है इनके लिए लाकों रुपे का बजट आता है लेकिन ये बजट सिर्फ मापियाओं तक बढ़ जाता है पक्षियों की जो रिपोर्ट बनाई जाती है वेना के बराबर कंपनियों की श्याओं में बनाई जाती है और आपक टकरा के दर्दनाग मोत हो गई है बड़ी दुखत गटना है और यह अभी परवासी पक्सी हमारे यहां जो आए है वो इन तारों से टकरा करके खतम हो रहे हैं यह सिलसला अब सुरू हो गया है हमने पहले परसासन को कई इसके उपर जो काम करने वाले संस्ता हैं उनको भी जवगत करवा चुके हैं सुप्रीम कोर्ट का आदेश भी था और यह एरिया आरक में भी था इसको हटाने की मुहिम चल रही है यहां परवासी पक्सी हजरों की तादाद में लाकों की तादाद में आते हैं और अपना जिमन लिला यहां खतम कर चले जा रहे हैं तो यह लिए भी यह सब जो इन हाइटेंसन तारों से ठकरा के खतम हो रहे हैं इंको अंडर ग्राउंट करने का भी ओडर आ चुका है लेकिन नहीं किया जा रहा है और यहां देग रहे हैं और इसके पास में धरले से जो कारे हो रहा है मैं सरकार से और यहांके नमाइदों से यही आगर करना चाहता हूँ कि इसके उपर तुरंत प्रवावस से पाबंद करें और इसको आप संग्यान में लें, नहीं तो ये जो महमान अमारे हैं ये महमान दुखद अपने खतम जिमलीला खतम कर रहे हैं, ये दुखत गटना है इसके उपर परसाशन तुरंत संग्यान ले